हेलो दोस्तों, Mamta Stitching tutorial में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज मैं आपको ये एक जूती बताने वाली हूँ। बिल्कुल सिंपल, बहुत ही जल्दी और बहुत ही नॉर्मल बनने वाली है। ये देखिए, यहाँ पे थोड़ी सी सिलाई हुई है और एक बार में जिस तरह से ये है, ये देखिए बिल्कुल यहाँ से स्टार्ट होता है और लास्ट फिनिश, बहुत ही जल्दी बहुत ही अच्छी बनने वाली ये है और इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। देखिए इस तरह से ये पैरों में बहुत बढ़िया फिट आ जाती है, तो इसको आपको बनाना अच्छा लगेगा, आप इसको जरूर बनाइए। और ये पूरा पीछे का हमारा ये जो पैर है ऊपर तक ऐसे ये कवर कर लेता है। तो ये देखिए अच्छा खासा पैर हमारा इस पे ढक जाता है। और ये जो बिनाई बिगनर्स हैं, जो तुरंत बिनाई सीख रही हैं, उनको भी ये बनाने में बहुत आसानी रहेगी। और ये बहुत ही कम पच्चीस ग्राम ऊन आपके पास अगर है तो आप उसमें ये जूती बना सकती हैं। प्लस थोड़ा सा ये कॉन्ट्रास्ट कलर, जो भी कलर आप दो कलर में बनाना चाहें ये बन जाएगी। तो इसको बनाना चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये राइट पैर का है, इसका जो ये फ्लो है इस साइड को जाएगा हमारे पंजे के बाहर की तरफ, और इसका ये लेफ्ट पैर का है, ये लेफ्ट साइड को जाएगा। तो इस तरह से ये बहुत ही ईजी है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये मैंने अभी सिला नहीं है, ये लेफ्ट पैर का है और राइट पैर का मैं आपको बना के बताऊंगी। दोनों में बस थोड़ा सा डिफरेंस होता है जो ये है, इसके अलावा बाकी टोटल यहाँ से यहाँ तक एक जैसा ही बनता है। तो ये देखिए, इसलिए मैंने अभी इसको सिला नहीं है ताकि आपको समझने में आसानी रहे। इसके लिए ये फंदे थोड़े ढीले ढीले डालने होते हैं, बहुत टाइट मत डालिएगा, नहीं तो ये बहुत टाइट हो जाएगा। तो ये बनाने के लिए मैंने देखिए ये फंदे जो हैं वो नौ नंबर की सिलाई पे मैंने डाला है, लेकिन ऊपर की बिनाई मैं दस नंबर से करूंगी, क्योंकि फंदे अगर मैं दस नंबर पे डालती तो थोड़े से टाइट हो जाते और डबल नीडल पे मैं फंदे बहुत कम डालती हूँ, तो इसलिए मैंने एक नंबर ज्यादा इसमें लिया है नौ नंबर की सिलाई पे। और ये पोनी की सिलाई है, तो पोनी और एक और आती है टीटोनी, तो इन दोनों के इस मोटाई में थोड़ा सा अंतर होता है नंबर के हिसाब से। अगर नौ नंबर इसका लीजिए और किसी दूसरी क्वालिटी का लीजिए तो ये पोनी जो है थोड़ी सी उससे थिक होती है। तो ये देखिए, ये जो साइज है ये फोर फाइव सिक्स तीनों को बहुत आसानी से आएगा और ये क्योंकि वुलन है ये खिंच भी जाता है, तो ये चार नंबर से छह नंबर तक को बहुत आराम से आएगा। तो इसके लिए मैंने ये देखिए इसमें टोटल नाइन्टी फंदे डाले हैं। अब इसकी हम बिनाई करेंगे। तो बिनाई मैं ऊपर ये देखिए दस नंबर से करूंगी, ये दस नंबर की सिलाई है, मैं इससे बिनाई करूंगी। तो पहली सिलाई उल्टी उल्टी बीनेंगे। उल्टी उल्टी बिनाई से ही ये पूरा बनाना है जो ये जूती हम बना रहे हैं। तो ये पूरी उल्टी उल्टी सिलाई हम बीनेंगे और इसमें देखिए ये उल्टी उल्टी सिलाई हम तीन लाइनिंग बनाएंगे, एक दो सीधी तरफ आएगी और फिर उल्टे तरफ से हम ये कलर लगा लेंगे। तो देखिए ये पहली सिलाई उल्टी उल्टी मैं बना रही हूँ, फिर दूसरी और तीसरी, ये दोनों उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये टोटल हमारे नब्बे फंदे हैं। अगर आपका पैर बहुत बड़ा है तो आप सात नंबर तक अगर यूज करती हैं तो आप हंड्रेड फंदे डाल सकती हैं, लेकिन अगर आपका पैर बहुत छोटा है, चार नंबर से भी छोटा है, तो आप अस्सी फंदे डालिए, सत्तर फंदे डालिए और ये चीज हम इसी तरह से उल्टा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये तीन रो के बाद हम इसमें सबसे पहले ये तीन रो बिन लेते हैं, फिर इसका कलर चेंज करेंगे। ये देखिए ये तीसरी लाइन है। तीसरी सिलाई बिनने के बाद ये लास्ट वाले फंदे में इसको हम कलर चेंज करेंगे। तो यहाँ पे ये वाइट कलर मैंने लगाया है, तो इसी वाइट से ये लास्ट वाला फंदा मैं बिन दूंगी इस तरह से। और अब यहाँ से ये उल्टी तरफ है तो उल्टे तरफ से हम फिर ये वाइट से बिनाई करेंगे। तो ये देखिए ये नॉट इधर कर लेंगे ताकि हमारा जो भी है उल्टी तरफ रहे, और इसको आप ऐसे फंसा लीजिए। अब यहाँ से उल्टे सिलाई से ही हमारा ये कलर चेंज होगा, तो ये ताकि सीधी तरफ हमारा ये क्लियर आए और उल्टे तरफ से देखिए ये इस तरह से आता है। तो ये इसीलिए उल्टे तरफ से लगाना चाहिए कलर, ताकि सीधी तरफ हमारा ये फ्रेश डिजाइन आए। तो ये देखिए एक दो तीन चार, चार लाइनिंग हम व्हाइट की बनाएंगे। तो ये उल्टे तरफ से कर लेंगे तो सीधी तरफ जब हम करेंगे तो इधर लाइनिंग आ जाएगी। टोटल ये करने के बाद फिर हम अगले उल्टे सिलाई में रेड लगा लेंगे, फिर उसके अगले उल्टे में व्हाइट लगा लेंगे। इस तरह से टोटल करते हुए हम सारा चार लाइनिंग व्हाइट का बना लेंगे। ये देखिए दो दो सिलाई उल्टे तरफ से सीधे तरफ से करते हुए ये हम बिन लेंगे। ये देखिए ये उल्टी सिलाई और फिर यहीं से ये हमारा जो सीधा साइड है इसकी तरफ हम इस तरह से कलर चेंज करते हुए ये ऊन इधर करके फिर ये टोटल उल्टा बिन लेंगे। इस तरह से हमारी ये एक लाइनिंग हो जाएगी और इसी तरह से ये हम चार लाइनिंग कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से बनाते हुए चार लाइनिंग हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये चौथी लाइन हमारी वाइट की जा रही है। अब इसको करने के बाद ये लास्ट वाला फंदा हम ये रेड से बिन के और अब ये वाइट वाला यहाँ पे कट कर देंगे। देखिए चार लाइनिंग कंप्लीट हो गई है, इसमें भी ये चार लाइनिंग है। तो अब इसको वाइट वाले को हम कट कर देंगे। इसको कट करके नॉट लगा लेंगे और बाकी की बिनाई अब हम रेड कलर से करेंगे यहाँ पे। अब ये पूरी उल्टी सिलाई हम रेड से बना लेंगे और इसको हम फंसाते जाएंगे, इस तरह से टोटल फंसाते जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए टोटल उल्टी सिलाई ये बन गई है। आप यहाँ से ये देखिए, जैसे ये लाइनिंग आई है इतनी, अब यहाँ से हमारी पांच लाइनिंग आएगी, यानी टोटल हम दस सिलाई और बीनेंगे दोनों तरफ से उल्टा बिनते बिनते, जब तक कि ये हमारा नहीं घटेगा। तो ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये पांच लाइनिंग इधर और उल्टे तरफ, दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बना है। तो ये पांच लाइनिंग हम कंप्लीट कर लेंगे। सीधी तरफ से काउंट करते हुए टोटल दस सिलाई बीनेंगे तो ये पांच लाइनिंग हमारी आ जाएगी। तो अब इसको भी हम बना लेते हैं। उल्टा उल्टा बिनते ही हुए दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही इसको बिनना है। तो इस तरह से इसको हम पांच लाइन और कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये एक दो तीन चार पांच लाइनिंग, यानी टोटल दस सिलाई ये मैंने पूरा कर लिया। अब ये जो हमने घटाया है देखिए, बस यही इसमें इतना सा ही ध्यान देना है, बाकी सारी बिनाई यहाँ से लेके लास्ट तक सेम एक जैसी होगी। अब इसमें मैंने इधर घटाया है, यहाँ पे हम स्टार्टिंग में घटाएंगे। तो स्टार्टिंग में देखिए सबसे पहले हम इस तरह से, आप सीधा घटाइए उल्टा घटाइए कोई उसका वो नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ और ये दस, ये दस फंदे ये देखिए इसमें इधर घटा है, यहाँ पे ये दस फंदे ये मैंने घटा दिए। अब हम बाकी की बिनाई अपनी सेम करेंगे जैसे कर रहे हैं। अब दोनों तरफ से इसके बाद उल्टा उल्टा ही बिनते हुए लास्ट तक बिनाई जाएगी। बस ये दस फंदे हमने घटा लिए, तो जो कि घटने के बाद इस तरह से ये देखिए इधर यहाँ घटा है, इसमें इधर घटा है, तो इधर वाला जो घटा है यहाँ से जो ये हमारी पांच लाइनिंग पूरी हो जाएगी, जो छठी लाइनिंग हमारी जाएगी वो हम सीधी तरफ से बीनेंगे और इसको हम इधर उल्टे तरफ से घटाएंगे। ये वाली बिनाई करने के बाद इधर उल्टे तरफ से हम दस फंदा घटा लेंगे। बस थोड़ा सा यही अंतर है, बाकी सारी बिनाई सेम है। अब इसी तरह से बिनते हुए ये देखिए, ये इसी तरह से बिनते हुए टोटल, अब आप ये रेड वाला अगर लाइनिंग देखिए तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, और ये उल्टे तरफ से मैंने इसको घटा दिया है। ये देखिए, तो इस तरह से ये हमारी डिजाइन और ये पैर की जो जूती है ये कंप्लीट हो जाएगी। तो ये लेफ्ट साइड का है और ये राइट साइड का है। ये इतना टोटल चौदह लाइन करने के बाद हम इसको बंद करेंगे, फिर इसके बाद इसकी सिलाई होगी। तो ये बहुत इजी है। इतना करने के बाद इसकी जो सिलाई है मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको हम कैसे सिलेंगे। ये देखिए, ये टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, टोटल ये चौदह रो कंप्लीट हो चुकी है इस वाइट वाले के बाद से। जैसे इसमें मैंने बताया था यहाँ से, उसी तरह से ये भी कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम इसको उल्टे तरफ से सारा फंदा बंद कर देंगे। दो दो फंदे एक साथ लेते हुए आप इसको बंद करते चले जाइए और ये टाइट नहीं करना है, बहुत लूज नहीं करना है, इक्वल आए ताकि ये इतना ऐसे जैसे ये बराबर आ रहा है, ये फैला फैला भी ना रहे, सिकुड़ा भी ना रहे। तो उस हिसाब से ये सारे फंदे अब हम बंद कर देंगे, बिल्कुल नॉर्मली जैसे हम बिनाई करते हैं। जैसे बिनाई में आपका हाथ चलता है सेम उतना ही ये भी होना चाहिए। तो इस तरह से ऐसे करके सारे फंदे हम बंद कर देंगे। ये देखिए, ये सारे फंदे इस तरह से बंद हो गए हैं और अब इसमें से हम ऊन निकाल के इसको कट कर देंगे। इसको इस तरह से खींच के और थोड़ा सा ही कट कर देंगे, क्योंकि अब इसकी हमको सिलाई करनी है तो ज़्यादा इसमें ऊन नहीं रखना है। इस तरह से ये हो गया। अब देखिए जो मैंने आपको बताया था ये इस तरह से हमारा ये आएगा।
एक का इधर से है ये घटा हुआ, एक का इधर से घटा हुआ है, बाकी चीज सेम है। अब इसको आप अगर देखें तो टोटल चीज एकदम सेम है। अब इसकी जो हम सिलाई करेंगे तो सबसे पहले देखिए ये सीधी तरफ से ही, ये जो सीधा साइड है इसी तरफ से ये वाला पोर्शन ऐसे, ये जो हमने ये किया है इसको ऐसे लेके सिलेंगे। सबसे पहले यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे, इसको सिलेंगे, ये ऐसे हो जाएगा हमारा इस तरह से। फिर ये यहाँ से यहाँ सिला जाएगा। और अब सबसे पहले ये सिलिए, इसके बाद ये जो हमारा है पोर्शन इसको हम ऐसे रखेंगे बराबर। ये देखिए इस तरह से ऐसे ये बराबर करके यहाँ जहां तक ये आता है इसको ये सिल देंगे और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक टोटल ये सिलाई कर देंगे। और इसमें भी ये देखिए सबसे पहले इसको सिलेंगे ऐसे इस तरह से, फिर यहाँ से ये इस तरह बराबर और ये, तो एक पैर इस साइड को, एक पैर इस साइड को, तो दोनों की सिलाई इस तरीके से होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी सिलाई करना। ये देखिए अब हम सबसे पहले यहाँ से ये देखिए इसको जिस तरह से भी आपको इजी लगे आप उस तरह से इसकी सिलाई कर सकती हैं। ये यहाँ पे इसका हम नॉट लगा देंगे, इस तरह से नॉट लगा देंगे। और फिर ये टोटल यहाँ से यहाँ तक का जो हम पहला फंदा उतारते हैं उससे ही हम ये पकड़ के सिलाई कर देंगे तो भी हमारी सिलाई अच्छे से आ जाएगी। ये देखिए ये जो सीधा सीधा सा आया है इसको हम पकड़ते हुए ऐसे सिल लेंगे इस तरह से। बहुत ही इजी है, आराम से सिल जाता है। सबसे पहले ये ये देखिए पूरा बराबर ऊपर तक, ये इतना करने के बाद अब यहाँ पे आप ऊन कट कर दीजिए। इसको ऐसे नॉट लगा के इसको हम कट कर देंगे। अब देखिए ये यहाँ पे स्टार्ट करेंगे सिलना, तो इसको हम यहाँ से लेंगे ऐसे, आप चाहें तो यहाँ पे जो ये ऊन है इससे भी सिल सकती हैं, या अगर ये ऊन छोटा है तो आप इस तरह से दूसरा ऊन भी लगा सकती हैं। इसको भी हम नॉट लगा देंगे, यहाँ पे फिक्स कर देंगे अच्छे से। और अब यहाँ से ये वाला पोर्शन हमारा जितना है, जो साइड का ये आया है ये वाला पोर्शन, इसको देखते हुए अब आप इसको यहाँ पे ऐसे सेट कर लीजिए जितनी दूर पे आपका ये आता है, क्योंकि ये हमने बीना है और ये हमारा फंदा डाला हुआ है, तो उस हिसाब से हमको इसको लेना होगा। ये ज्यादा लूज ना रहे, नहीं तो फिर पैर की जो लंबाई है वो कम हो जाएगी। तो इस तरह से पकड़ते हुए ये पोर्शन भी हम सिल लेंगे ऐसे। देखिए इसको सिल लेंगे आराम से। सबसे पहले ये इस, इस तरह से सिल जाएगा ये, यहाँ से लेके यहाँ तक सिल लेंगे इसको पहले हम। ये देखिए अब यहाँ पे लास्ट हम यहाँ इसको करके इसी में नॉट लगा देंगे इस तरह से, और ये ऊन जो है इसको दूर तक ऐसे लाके अंदर की तरफ करके इसको फिर हम कट कर देंगे यहाँ तक खींच के, ताकि जो सिरा है ये ऊपर तक दिखे नहीं, इसको हम कट कर देंगे। और अब देखिए ये ये चीज हो गया, ये हमारा पैर के ऊपर गोलाई में रहेगा और ये चीज नीचे पंजे के पास रहेगा। अब इसको भी हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे सिलना। टोटल यहाँ पे तो कुछ नहीं करना है, बस यहाँ से लेके यहाँ तक सारा हम सिल देंगे। तो इसको भी अच्छे से करके पहले नॉट लगा लीजिए और इसके बाद आप ऐसे, और फिर इसको भी हम सिल लेंगे। यहाँ से जो पहला फंदा उतारा गया है दोनों तरफ से, उसको पकड़ते हुए आप आराम से इसकी भी सिलाई कर लीजिए। बहुत अच्छे से ये भी सिल जाएगा और पूरी ये सिलने के बाद हमारे ये जूती तैयार हो जाएगी। तो देखिए इसको पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक सिल लेंगे, बिल्कुल सीधी सिलाई, जिस तरह से भी आप सिलती हो आराम से इसको सिल लीजिए पूरा। ये देखिए टोटल सिलाई हो गई है। अब ये जो एक्स्ट्रा वाला ऊन है इसको हम कट करके हटा देंगे और इसको सीधा करने पर ये देखिए ये इस तरह से इसका ये लुक आएगा। देखिए इसी तरह से इसको भी कर लेंगे तो इसका जो पैर है उस साइड आएगा और ये इस तरह से हमारा तैयार हो जाएगा। तो ये साइज जो मैंने आपको बताया ये चार पाँच छः आराम से आएगा, क्योंकि ये पहनने पे देखिए ये जो है खिंचता है, तो ये उलन है तो ये आराम से फिट आ जाएगा पाँच और छह नंबर को भी, और ये चार नंबर के लिए तो है ही। तो ये देखिए इस तरीके से अब हम बना लेंगे, इसको भी सिल लेते हैं।
ये देखिए ये भी सिल गया और इसको भी हम पलट लेते हैं इस तरह से। तो अब देखिए एक का ये इधर को आ रहा है और एक का ये इधर को, तो इस तरह से ये दोनों पैर आएगा और पैर में ये बहुत अच्छे से फिट आ जाता है। तो बहुत ही इजी है, बिगनर्स भी इसको अच्छे से बना लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, कमेंट्स भी ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मैं आगे और डिजाइन लेके मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।